है गाईज वेलकम तो माई यूटूब चनल नीव लोग आज हम पहुंचे हैं वारा नसी और अभी हम इतरे हुए हैं अपने वारा नसी में और वारा नसी का पूरे आपको नजारा दिखाना चाहते हैं और हम चलते हैं धेरे-धेरे करके अपने 802 घाट पे और 802 घाट के पूरे नजारा आपको दिखाएंगे कि कैसे यहां पर आरती होता है और एक अपना कने जल अस्थान होता है कने लोग अस्थान आरती असनान करते हैं और यह दिखे आपको समय में दिखाई दे रहा होगा क कि पूरे लोग यहां पे खुचाखवाश भरे हुए हैं और हम चलते हैं और आगे आपको और कूछ दिखाते हैं इस वीडियो में आप वीडियो में जरूर एंड तक जरूर बने रहेगा और कुछ ऐसे चीज़ भी दिखाएंगे कि आपको लगेगा थिहां यहां पर कोछ अच्छा है और जो भी लोग हमारे बेशन इस वीडियो में ख़ड़ा एंड तक बने रहेंगे और देखे और हमारे चरते हैं और यहां तो देखे समने में दिखाई देराओगा आपको यहां तबी सुवा शुबा कैसा काई है और देखे भावी लोग भी यहां पर जा रही ह तो देखिए अब हम पहुंचने वाले हैं अब हम 80 विश्वनात घाट के पास पहुंचने वाले हैं सुबा का टाइम है, सुबा के टाइम हम देख लेगे हैं कि हम भी थोड़ा 80 विश्वनात मंदर के पास दर्शन कर लें और ऐसे में भी तब हम उहां पे चलेंगे तो थोड़ा सा कुछ नोहड़िया लोग से बात करेंगे आओ कुछ आपको हम नहीं दिखाएंगे कि यहां पे गंगा माई की किनारे कैसा कैसा जड़ यहां दोगरा पोटल लगा हुए राता हैं किधर से लोग आते हैं पूरे हम किस गली से जाते हैं और उहां के बाद हम चलेंगे दसा सुमेर घाट पे और कासी मनकेन का घाट पे चलेंगे और ऐसे ऐसे करके पूरे हमारे बनारस में जो भी हमारे जो एक और एक असीग हाट के आपको वीजियो में दिखाएंगे और अभी तो ऐसे शुबह शुबह ज्यादा जाम नहीं है आईसे भी यहां पर बनारस में तभी भी आपको आईएगा तो आपको कभी भी खाली जगा नहीं मिलता है चलने के लिए अभी अब ऐसा क्या है कि अभी कासी विश्वनात मंदिर के अंदर जाने के लिए आपको सुब्ब में बहुत अच्छा मिलेगा टाइम बहुत अच्छा टाइम लेगा आप जा सकते हैं जैसे हमें पूरे खाली में ज़र आएगा पूरे खाली में ज़र आएगा क्योंकि जड़ा भीर लगता है तो आठ आते हैं और अस्नान करने और हमारे यह क्या होता है कि कासी विश्वनात मंदिर के पास दर्शन करने और यह दिखे आपको सामने में चेक पोर्ट यह दिखाई तेरह आपको और आपको अगे